Hello friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि रोटी और पराठे को किस तरह से सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनाया जा सकता है। यहाँ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ Useful tips जिससे आपके भी पराठे स्वादिष्ट और सॉफ्ट बनेंगे। स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें। यहाँ मैंने गेहूं का आटा लिया है, इसमें थोड़ा सॉल्ट ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने 3 कप गेहूं का आटा लिया है, उसमें 1 कप मैं दूध यूज़ करूँगी। देख सकते हैं दूध को हमने आटे के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और हम इसे गूंथ कर डो रेडी कर लेंगे। रेसिपी की सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। हमें बहुत सख्त आटा नहीं बनाना है। इसे रेस्ट करने रखेंगे 30 मिनट। 30 मिनट के बाद हम इसे फिर से एक बार नीड करेंगे। अब आप देख सकते हैं डो बहुत ही बढ़िया बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं डो कितना सॉफ्ट बना है। इस विधि से अगर आप डो रेडी करेंगे तो आपके पराठे और रोटियां भी बहुत ही सॉफ्ट और स्वादिष्ट बनेंगी। अगर आपको आज के टिप्स यूज़फुल लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप लोग इसे ट्राई ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thank you so much for watching this video.